तो आज हम बनाएंगे सावन मंडे स्पेशल स्वीट केसर बासुन्दी यह जटपट बनके तो रेडी नहीं होता है लेकिन बहुत ही कम इंग्रीडियन्स में बन जाता है आप लास्ट मिनट में भी इस रेसिपी को प्लान करके अराम से बना सकते हैं तो चलिए इसको बनाना शीरू करते हैं यहां पर मैंने बासुन्दी बनाने के लिए वन लिटर फूल फैट मिल्क लिया है हम इसमें पानी बिल्कुल भी एड नहीं करेंगे नहीं तो इसको गाड़ा करने में हमको और ज्यादा टाइम लग जाएगा अब हम इसको तब तक पकाएंगे जब तक यह पूरा गाड़ा न हो जाए इस तरह से चलाते रहेंगे इसमें मलाई पढ़ने नहीं देना है इसमें जब तक बॉइल नहीं आता तब तक मैं गैस का फ्लेम थोड़ा हाई में रखोंगे जब इसमें बॉइल आना शुरू हो जाएगा तो हम गैस का फ्लेम लो में कर देंगे अभी मिल्क जो है अच्छे से उबलना शुरू हो गया है इस तरह से साइट से हम इसको फिर से निकाल लेंगे जो भी मलाईस में जमा हुआ है और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे यहां पर मैं ड्राइफ फूर्ट्स, कैश्यूनट और अल्मंट्स को बारिक कट कर लिया था अभी इसको इसमें एड कर देंगे देट्ए, और इसको भी साथ में अच्छे से बोईल कर लेंगे इसको इस तरह से अच्छे से मिक्स करते जाएंगे ताकि जो भी मलाईस में बना ओगाормoth, मिल्ख में और अच्छी तरह से मिक्स हो जाएmark और इसको और गाड़ा होने तर पकने देंगे आप देख सकते हैं मेरे अच्छे से पक्के पूरा गाड़ा हो गया है इसको इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब ही यहां पर मैं इसमें शुगर आड़ करूंगी अभी मैं इसमें टू टेबल स्पून शुगर डाल रहे हूं मेरे घर में वैसे मीठा कम ही खाते ह है इसलिए मैं शुगर कम डाल रहे हूं आपके घर में ज्यादा मीठा खाना पसंद करते हैं तो उसके अकावडिंगा शुगर को कम्या ज्यादा कर सकते हैं और अभी यहां पर जो केसार हमने भीगा के रखे थे उसको डाल देंगे और अभी इसको अच्छे से मिक्स करते ह kaca अपावा हुए थोड़ी दियर और बॉयल कर लेंगे अपके मेजा मिक्स करते जाएंगे हमारा बसंदी है उतना ही अच्छा रहे गाने तो इसको इच्छे से मिक्स करते जाएंगे अभी अच्छी से गाढा हो चुक ए बासंदी जो है बनकर रिडी है हम इसको बोल में ट्रांसफर कर लेंगे नि7 स्अफर और यहां पर मैंने थोड़ा से ड्रै stirs कट कर के रखे थे इसको उपर से अफर से डालेश कर देंगे खोड़ा सा केसर और अभी हम इसको अच्छे से ठंडा होने तक फ्रिज में रख देंगे और ठंडा होने के बाद इसको सर्ग करेंगे आप इसको ऐसे भी खा सकते हैं अगर आपको ऐसे ही मीठा खाना पसंद नहीं है तो आप इसको पूरी के साथ भी खा सकते हैं आप इसको घर में एक बर बना के जरूर देखिए अगर आपको पसंद आए तो कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलेगा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और रेसिपी को लाइक कीजिए थैंक यू फॉर वोचिंग